एक और खुसी की बात है कि जन्नायक कर्पुरी ठाकुर जी को भारत रप्न भी प्रदान किया गया। तो हम तो सुरू से कह रहे हैं 2007 से ले करके आई 2023 तक हर साल पहले कॉंग्रेस की सरकार या और की सरकार बाद में अभी जो सरकार है इस साथ लोगों को हम अनुरोद करते रहें लिखते रहें कि जन्नायक कर्पुरी ठाकुर जी का भारत रप्न प्रदान किया जाए आभी लोग नहीं करते थे लेकिन कल कर दिया है मुझे खुसी है मैं इसके लिए केंद्र सरकार को और पुधान मंत्री जी को भी मैं बधाई देता हूँ कि उन्होंने स्विकार कर लिया प्रदान ठाकुर जी को भी फोन कर दिये पुनान मंत्री हमको तो फोन नहीं किया है लेकिन सब प्रेस के माध्यन से हम भी उनको पधाई देते हैं हम देख रहते कि इतनी बड़ी संख्या में लोग आये हैं तो सक्मुच आज बहुत खुसी की बात है कि आज उनके सौवें दिवस के अवसर पर आप सब लोग यहां पर पधार चुके हैं और अब एक और खुसी की बात है कि जन्नायक करपुणी ठाकुणी को भारत रफ्म ही प्रदान किया गया अब आप जन्नियन उनको भारत रफ्म प्रदान करने के लिए तो हम तो सुरू से कह रहे हैं आप अगर देखिएगा तो जब हम लोग की सरकार बनी है 2005 में तो 2006 के बाद 2007 से ले करके आई 2023 तक हर साल पहले कॉंग्रेस की सरकार या और की सरकार बाद में अभी जो सरकार है इन साब लोगों को हम अन्रोद करते रहे लिखते रहे कि भाई जन्नायकरपुरी ठाकुर जी का भारत रफ्म प्रदान किया जाए अभी लोग नहीं करते थे लेकिन कल कर दिया है तो मुझे खुसी है मैं इसके लिए केंदर सरकार को और तुधान मंत्री जी को भी मैं बधाई देता हूं कि उन्होंने स्विकार कर लिया अब पता चल गया है कि जन्नायकरपुरी ठाकुर जी का काम इतना तेजी से हुआ और हम लोग सुरू से ही उनके काम को आगे बढ़ाने के लिए जितना काम किये हैं अब सब को लगने लगा है कि अगर उनकी इज्जत करेंगे तब ही जा करके उनको भी कुछ मिल सकता है तब जो भी हो आप जो कर दिये जिस कारण से भी कर दिये मुझे तो खुसी है तो बढ़ाई देता हूं अग वो रामना ठाकूर जी को भी आज फोन कर दिये तो हम को सब यही फोन किये हैं तो हमको तो खुसी है हम को तो फोन नहीं किया है लेकिन सब फ्रेस के माध्यन से हम भी उनको बढ़ाई दे देते हैं कि इतने दिनों से हम लोग मांग कर रहते आप इस सब चीज मत कि हम लोग की मांग थी आप खुद में कहिएगा कि वही कर दिये हैं लेकिन तब भी आपको हम बढ़ाई देते हैं